तो आज के एक नए वीडियो पर स्वागत करता हूं। मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं DIGITAL ZONE RAUSHAN। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाला पर शारीरिक शिक्षक के बारे में, यानी कि आप यहां पर देख पा रहे होंगे कि यहां पर शारीरिक शिक्षक का यहां पर कुछ बहाली आई है, जैसे कि मैं आप सभी को यहां पर दिखाने की कोशिश कर रहा हूं। तो यहां पर आप देख पा रहे हैं कि शारीरिक शिक्षक का बहाली आई है, जिसमें आपको आवेदन कब से होगा और इसका कब तक आवेदन होगा और इसमें कितने सारे पोस्ट है, इसमें कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चैनल आप सभी को अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। जितने भी फ्रेंड्स सारे होंगे सभी फ्रेंड को शेयर कर दीजिएगा। और साथ ही साथ में यहाँ पर रिजल्ट मैट्रिक का आज आने वाला है, तो उसका भी मैं कंप्लीट जानकारी दूंगा कि इसका रिजल्ट कौन सी वेबसाइट पर कैसे चेक करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आने के बाद मैं यहाँ पर एक हिंदुस्तान का पेपर कटिंग लिया हूँ, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि हिंदुस्तान का पेपर कटिंग है, आज का है पेपर कटिंग, जिसमें यहाँ पर बताने वाला हूँ। यहाँ पर यहाँ पर रीड कर लेंगे पूरा। यहाँ पर लिखा है राज्य के मध्य विद्यालय में तिरासी सौ छियासी पोस्ट, यानी कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं तिरासी सौ छियासी पोस्ट पर लिए बहाली आई है शारीरिक शिक्षक के लिए, यानी कि यहाँ पर देख पा रहे हैं कि शारीरिक शिक्षक का एवं स्वास्थ्य अनुदेशक की नियुक्ति होगी। इसके लिए अभ्यर्थियों को ग्यारह से छब्बीस अप्रैल तक, यानी ग्यारह तारीख से छब्बीस अप्रैल तक आपको आवेदन प्राप्त किए जाएंगे। चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र अट्ठाईस मई तक दिया जाएगा, यानी कि इसका प्रोसेस बहुत जल्दी यहाँ पर बताया गया है, लेकिन देखिए अब क्या होता है। यहाँ यहाँ पर लिखा है शिक्षा विभाग के प्राथमिक विद्यालय निदेशालय के नियुक्ति को लेकर कार्य कार्यक्रम बुधवार को जारी कर दिया है और भारत निर्वाचन आयोग पूर्व सहमति के आधार पर समय सारणी जारी की गई है। पंचायती राज संस्था नगर निकाय के अंतर्गत इन पदों की स्वीकृति की स्वीकृति की पूर्व में ही दी गई है। पंचायती राज लेवल पर यहाँ पर है, आप देख पा रहे हैं। सचिव द्वारा उनतीस अप्रैल अभ्यर्थी को औपबंधिक मेधा सूची जारी किया जाएगा, यानी कि एक मेधा सूची जारी किया जाएगा, जो आपको यानी कि कहने का मतलब है कि आपका जो मार्क्स होगा ना मार्कशीट पर जो नंबर जितना होगा नंबर बेसिस पर यहाँ पर बहाली होगा। यहाँ पर लिखा होगा मे, मेधा सूची पर आपत्ति प्राप्त करने के लिए इस सूची का जिले के N C R N C N I C N I C के अंतर्गत पोर्टल पर उनतीस को ही प्रकाशित किया जाएगा। उनतीस को उनतीस से पाँच मई तक आपत्ति प्राप्त की जाएगी और आपत्ति के निराकरण के बाद नियुक्ति प्राधिकार नियुक्ति प्राधिकार के मेधा सूची पर अंतिम रूप से नौ मई तक अनुमोदन प्राप्त किया जाएगा और नौ मई को ही अंतिम मेधा सूची जिले के एन एनआईसी पोर्टल पर प्रकाशित किया जाएगा, यानी कि एनआईसी जो पोर्टल होता है सरकारी लेवल का, उसी पोर्टल पर जारी किया जाएगा। जो भी यहाँ पर आप सभी का रिजल्ट जारी किया जाएगा, जो आपको मार्क्स बेसिस पर होगा, जितना नंबर अधिक होगा आपका नंबर जित, जितना ज़्यादा होगा उसी के अनुसार पर आपका होगा। और यहाँ पर जो कार्यक्रम यहाँ पर यानी कि जो ये नियुक्ति किया जाएगा आपको इंटरमीडिएट लेवल पर आपको उम्मीद है कि होगा। यहाँ पर नहीं लिखा गया कि इंटरमीडिएट लेवल हो या ग्रेजुएशन लेवल है, लेकिन हमारे अनुसार लगता है कि यहाँ पर इंटरमीडिएट लेवल पर ही होगा। यहाँ पर लिखा बारह मई को जिला स्तर पर कैंप आयोजित किया जाएगा। कैंप आयोजित होगा जिसमें मेगा कार्यक्रम में अभ्यर्थियों को आमंत्रित कर उनके प्रमाण पत्रों की जांच एवं चयन सूची की जाएगी और तेरह मई को कोटिवार रिक्ति अनुसार यानी कि आपको कैटेगरी के वाइज भी आपको लिया जाएगा। साथ में जिला के एनआईसी के पोर्टल पर प्रकाशित किया की जाएगी और नियुक्ति से लेकर एक अप्रैल को नियोजन से जुड़े सदस्यों को एक कर्मियों को जिला स्तर पर प्रशिक्षण दिया जाएगा और जिला पदाधिकारी रोस्टर आरक्षण बिंदु का अनुमोदन छः अप्रैल तक लिया जाएगा। यानी कि आपको कहने का मतलब कि यहाँ पर आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि यहाँ पर मैं कुछ डिटेल हाइड किया था, तो मैं यहाँ पर कोशिश कर रहा हूँ आप सभी को दिखाने के लिए। देखिए यहाँ पर दिया गया है, जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर आपको तिरासी सौ छियासी पोस्ट के लिए आवेदन देना है और जो कि आवेदन आपको दिया जाएगा ग्यारह अप्रैल से। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ग्यारह अप्रैल से आवेदन दिया जाने के लिए स्टार्ट हो चुका है। यही थी छोटी सी अपडेट। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। इसका नियुक्ति जैसे ही स्टार्ट हो जाएगा तो मैं वीडियो बनाकर एक और लेकर आऊँगा, जिसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना है, ग्यारह मई तक का वेट करना है। जैसे ही इसका नियुक्ति स्टार्ट हो जाएगा मैं आप सभी की एक वीडियो बनाकर डाल दूंगा, जिससे आप यहाँ पर घर बैठे अप्लाई कर सकते हैं अगर ऑनलाइन होता है तो। अगर ऑफलाइन होता है तो उसका भी मैं जानकारी दे दूंगा कि कैसे आपको फॉर्म को भरना है। तो इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर करके रखना होगा और सारे फ्रेंड को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अब मैं लेकर चलता हूँ आप एक नए वीडियो में आपको यहाँ पर मैट्रिक का जो रिजल्ट आना है उसके बारे में जानकारी कुछ दे देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैट्रिक के रिजल्ट के लिए यहाँ पर हिंदुस्तान के पेपर ही पेपर डाउनलोड किया हूँ मैं। यहाँ पर पेपर के बारे में यहाँ पर दिया गया है, जैसे ये लिखा गया है बिहार बोर्ड मैट्रिक का रिजल्ट आज एक बजे जारी होगा। आज एक बजे जारी हो जाएगा। बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट गुरुवार को जारी होगा। शिक्षा विभाग के सब सभागार में अपराह्न एक बजे वेबसाइट पर रिजल्ट जारी होगा। बिहार बोर्ड अध्यक्ष आनंद कुमार किशोर ने बताया कि रिजल्ट शिक्षा मंत्री के विजय कुमार चौधरी जारी करेंगे। विभाग शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार भी मौके पर मौजूद रहेंगे। पहली बार मैट्रिक का रिजल्ट मार्च में ही मार्च में जारी हो रहा है। अभी तक अप्रैल या उसके बाद ही रिजल्ट निकल निकलता था। 2021 में 5 अप्रैल 2020 में 5 अप्रैल को रिजल्ट जारी हुआ था। कोरोना का संक्रमण संक्रमण के कारण 2020 और 21 में रिजल्ट जारी करने में देरी हुई थी। मैट्रिक परीक्षा 17 से 24 फरवरी तक ली गई थी। परीक्षा में राज्य भर से सोलह लाख अड़तालीस हज़ार परीक्षार्थी शामिल हुए थे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर मैट्रिक का रिजल्ट का यहाँ पर कंप्लीट जानकारी दे दिया गया है, यानी कि आज एक बजे रिजल्ट जारी हो जाएगा। तो आप सभी लोग अपना अपना रिजल्ट और रोल कोड, रिजल्ट देखने के लिए रोल कोड और रोल नंबर अपना तैयार रखेंगे। हो सकता है मैं आप सभी को लाइव आकर आप सभी को रिजल्ट के बारे में कंप्लीट जानकारी दे दूंगा, या तो एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा जिससे आप घर बैठे रिजल्ट चेक कर सकते हैं। और उसमें एक नहीं दो नहीं आपको ढेर सारा लिंक दे दूंगा जहां से उस लिंक से आप चेक कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और जितने भी फ्रेंड हों सभी को शेयर कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।